जीवाश्मों के अनुसार मैमथ आज के हाथियों से दो गुने भारी थे। एक वयस्क मैमथ का वजन बारह टन तक हो सकता था। पृथ्वी पर मैमथ लगभग सोलह लाख साल पहले दिखाई दिए थे। डायनासोर के विलुप्त होने के बाद वे शायद भूमि पर सबसे बड़े जीव थे। हाथियों के विपरीत मैमथ में एक बड़ा कूबड़ होता था, जिसमें वे ऊँटों की तरह चर्बी का भंडार जमा करते थे। मैमथ यूरोप, एशिया और उत्तरी अमेरिका में रहते थे। उनके अवशेष अभी तक अन्य महाद्वीपों पर नहीं मिले हैं। मैमथ की सबसे बड़ी प्रजाति उत्तरी अमेरिका में निवास करती थी। मैमथ मुख्य रूप से घास, अनाज और झाड़ियां खाते थे। मैमथ के अधिकांश जीवाश्म अलास्का और उत्तरी साइबेरिया में पाए गए थे।